Wayanad Lok Sabha seat पर होने वाले उपचुनाव के लिए मंच तैयार है। कांग्रेस की ओर से प्रियंका गांधी चुनावी मैदान में हैं, जबकि BJP उम्मीदवार नाव्या हरिदास मैदान में हैं। क्या आप जानते हैं कौन है नाव्या हरिदास, जिन्हें BJP ने प्रियंका के खिलाफ उतारा और वायनाड में मुकाबले को और भी दिलचस्प बना दिया है। Wayanad Upchunav की मुनादी हो चुकी है, सियासी बिसात बिछ चुकी है। BJP, कांग्रेस और एलडीएफ ने अपने अपने पत्ते खोल दिए हैं। Wayanad Upchunav में इस बार कांटे की टक्कर होने वाली है। कांग्रेस ने प्रियंका गांधी को मैदान में उतारा है। BJP ने navya haridas को वायनाड से उतारकर मुकाबला दिलचस्प बना दिया है। महिला मोर्चा की नेता navya haridas का वायनाड सीट पर मुकाबला प्रियंका गांधी और एलडीएफ कैंडिडेट सत्यन से होगा। राहुल गांधी के Wayanad Lok Sabha सीट खाली करने के बाद यहां उपचुनाव जरूरी हो गया था। राहुल गांधी वायनाड से और रायबरेली दोनों जगह से लोकसभा चुनाव जीते थे, मगर उन्होंने रायबरेली को अपने संसदीय क्षेत्र के रूप में चुना। वायनाड से प्रियंका गांधी की सियासी राह आसान नहीं होने वाली है। BJP ने navya haridas पर यूं ही दांव नहीं लगाया है। वो कोझिकोड नगर निगम की दो बार पार्षद रह चुकी हैं। सियासी दांव पेच पर वो अच्छे से जानती हैं। वायनाड के अहम मुकाबले में navya haridas के पास चुनावी अनुभव भी है। वो 2021 के विधानसभा चुनाव में कोझिकोड दक्षिण सीट से चुनाव लड़ चुकी हैं। हालांकि वो जीत हासिल नहीं कर पाई और आईएनएल के अगर हम बात करें तो अहमद और आईयूएमएल के नरबिया रशीद के बाद तीसरे नंबर पर रही। अब देवरकोविल ने 2021 का चुनाव चवालीस दशमलव एक पाँच फीसदी वोटों से जीता था, जबकि navya haridas की अगर हम बात करें तो बीस दशमलव आठ नौ फीसदी वोट उनको मिले थे। सवाल ये खड़ा होता है कि navya haridas कौन है? समाचार एजेंसी पीटीआई की माने तो navya haridas पेशे से सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं। हरिदास नगर निगम में BJP संसदीय दल की नेता के रूप में कार्य करती हैं। पार्टी सूत्रों के अनुसार वो महिला मोर्चा की प्रदेश महासचिव भी हैं। उम्मीदवारी फाइनल होने के बाद navya haridas ने रविवार को हुंकार भरी थी और कहा था कि गांधी परिवार इस निर्वाचन क्षेत्र को महज एक विकल्प या दूसरी सीट के रूप में देख रहा है। इस क्षेत्र के लोगों को अब ये बात समझ में आ गई है। हरिदास ने कहा कि वायनाड के मतदाता एक ऐसा नेता चाहते हैं जो उनके खिलाफ खड़ा हो, उनकी समस्याओं का समाधान करे। मुकाबला दिलचस्प होने वाला है। Wayanad Upchunav प्रियंका गांधी के लिए अग्नि परीक्षा होगी। वायनाड ने राहुल गांधी को दो बार विजयी बनाया है। राहुल गांधी की विरासत को प्रियंका गांधी बचा पाती हैं या नहीं, ये 23 नवंबर के नतीजों से फाइनल हो जाएगा। हालांकि ये सियासी मुकाबला त्रिकोणीय होने की पूरी उम्मीद है। प्रियंका गांधी को एलडीएफ के सत्यन और BJP की नाव्या कितना टक्कर दे सकती हैं। प्रियंका गांधी के लिए ये उपचुनाव इस बात का इम्तिहान होगा कि कांग्रेस सत्ता विरोधी लहर का फायदा उठाने में कितनी कामयाब होती है।
यानी कि आप ये समझिए कि प्रियंका गांधी के लिए Wayanad Upchunav एक तरफा नहीं है, जीत आसान नहीं है, मुकाबला दिलचस्प है, मुकाबला त्रिकोणीय है और उनके लिए राह आसान नहीं होने वाली है। लेकिन इंतजार नतीजों का करना होगा। आपको हमारे वीडियोस कैसे लगते हैं कमेंट करें, कुछ सवाल आपके हैं वो भी आप पूछ सकते हैं कमेंट करके। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तुरंत बेल आइकन दबाएं, क्योंकि आपके इंटरेस्ट की सारी खबरें आपको हमारे इसी प्लेटफॉर्म पर मिलती हैं।